असलाम अलेकम दोस्तों मेरा नाम है आसिम आप देख रहे हैं जबर्दस्ता चैनल गैजिर्स गेट और आज की यह जबर्दस्ता वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूं जबर्दस्ता प्रोडेक्ट इजएड कास्ट यानि आप वार्लेसली कुनेक्ट कर सकते हो आपके आपके पूरे के पूरे के पूरे फून को आपके टीवी के साथ में आपके जितना भी कुछ फून में आपके तीवी में दिखाना यानि आपका बड़ा टीवी जितना भी बड़ा टीवी है तो उसमें यह दिखाएगा तो जो भी कुछ यूज का रहे हो तो जो भी कुछ इजएड कास्ट नॉर्मली आपको थेरा सो से लेकर पाकिस्तान में तीन हजार तक सुनने को मिलेगा तो इजएड कास्ट कि यहां पर अभी इस वाल उठेगा जी कितनी रेंज है ठीक है तो रेंज में आपको क्लिर आपको जितनी वाइ-फाई की रेंज होती इतनी ही इसकी प्रवाई-फाई के जितनी रहें तो अभी सारे इसको उपन करके और अपको दिखावजता हू यह है इसएड कास्ट ऑढ में इस के अपनी वाइ-फाई इसका फिरूंपर लिखा भी हुआ तो यह जो वाइफाई है इसकी अपनी वाइफाई है जब आपund पूह स्को कित्य यानि एक जैसे वाइ-फै डिवाइस आपको न्यून नजर आगी अब जब सर्च करोंगे भी तिखाता हूं और यह सैकिन नंबर पर वाइ-फै रसीवर भी है जो आपका मेन इंटरनेट वाइ-फै वाला उसको रसीव करेगा उसके सिकनल को रसीव भी करेगा यह जो साथ में यूएसबी वाली केबल है यह वाली जो केबल है यह इसको पावर देने के लिए यानि यह जो डिवाइस है इसको पावर देने के लिए तो कोई आपके टीवी को कोई नुकसान ने होने वाला पस आपके टीवी में क्या चीज़ होना जरूरी है यह नहीं है कि यार मेरा यह तीए मेरे इतने इंच की नो मेंटर में कोई मसला नहीं कि कितने भी इइंच का कोई भी इंच का यह कोई को अब El Us zwei आपके फिसन संदूर विजन से ठीजो होगे आपके टीवी में अपने की तुट यह 4.something जो वर्जीन इससे पराने जो वर्जीन उनले कि और था था नहीं होंगे लेकिन जो 4.something जो बिता रहा रहा हूं। 4.something वो बड़े प्राने Android वर्जियन है अब तो हर किसी के पास जदीद फून है तो मेरे पास यह वाला 5.something लोली पॉप कुछ ऐसा वर्जियन है तो इसमें भी कुनेक्ट हो जाएगा लेकिन अब काफी हैवी किसम के फून आरे है तो इसली कुनेक्ट हो जाता है यह वाली आपने लगानी है Micro USB वाली के पॉर्ट में और यह जो दो साइडे बाच जेंगी यह वाई फाई वाली है और एक यह USB वाली है अब आपने यह USB वाला हिस्से है इसको आपने अगर आपके टीवी में USB पॉर्ट की जगह है वहां पे से पावर दे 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 वहां क्या उ मिलेगी तो आजकल जो लेटिस्ट फून आरे हैं उनमें आपको डी एल एन ने मिरा कास्ट और एर प्ले जैसे जो है उप्शन आपको मिल जाते हैं अगर आपके फून में है तो आप वहां से भी कुनेक्ट कर सकते हैं लेकिन जो सबसे इजी तरीक है इसको यूज करने को सबसे दो करेंगी में गैसे यह नहीं है। जै करते हैं अब नहीं है फटी में कर लेख ब्ले फिजए कर लेने के बाद जी आपने वन पर लगा लगाई हैं तो गरानी है। HDMI just simply आपको select कर लेनी है, HDMI select करते हैं आपके सामने इस तरह से आज़ेगी स्क्रीन, अब यहां पे जो हमारा काम है, सब से उपर मैं आपको दिखा रहों, SSID यानि आपके वाइ-फाई का जो नाम है, यह लिखा हुआ है, वाइ-फाई का नाम, इसके सामने इसका password लिखा हुआ ह जो आपको नजर आ रहा है, यह इसका password है, इसी के वाइ-फाई का password, अब आपने अपने मुबाइल फून में जाना है, जो आपका वाइ-फाई है, सेक्शन सैटिंग में जाए, वाइ-फाई में जाए, और वहां से जाके, यह SSID आपको नजर आ रहा है, यह सेम नाम का आप एक device connect हो चुकी है, वहां पे आपको internet connect करना है, अगर इसके लिए मैं आपको पूरी इसकी setting बता देता हूँ, overall जो भी इसकी settings है वो आपको समझा देता हूँ, इसके application को open कर लेना है, open करने के बाद में यहां पर आपको यह जो नजर आ रहा है, इसके उपर आपने click कर लेन यह वाली screen ठीक है, तो आपको अब यहां पर click करना है, यह जो तीन लाइने नजर आ रही है, यहां पर click करेंगे, तो इस तरह से setting open हो जाएगी, यह पूरे option open हो जाएगे, और यहां पर setting लिखा हुआ आजएगा, पहले नहीं होगा, जब आप वहां से connect कर लेंगे, तब य setting का निशान यहां पर आगा, जैसे मैं setting पर click करूँगा, वहां पर हम setting में चले जाएंगे, यह देखना, यह हम आगे, अब setting के अंदर, EZ cast की setting के अंदर, तो यहां पर option में सबसे पहले option मिलती है, आपको resolution की, यानि अगर आपने इसका resolution चेंज करना है, तो 1080, 30 frame per seconds तक आप इसके resolution को बना सकते हैं, इसके बाद जो आपको setting मिलती है, वो है इंटरनेट की, यानि आप अपने जो घर का या आपने जो इंटरनेट इस्तमाल करना है, आपका जो भी Wi-Fi है, आप वो connect करना चाहरे हैं, अगर आप use करना चाहरे हैं, तो connect कर लें, नहीं करना चाहते हैं, तो connect करने का तरीका है आप यहां से थोड़ा आगे जाएं इंटरनेट पे जाएं और यहां से okay करेंगे और यहां पे जितने भी आपके वाइफाई होंगे जितने भी एरिया में या इसकी range में जितने भी वाइफाई आएंगे वो सारे के सारे सर्च करके इस जगा में आ तो आप इंटरनेट भी यूज कर सकेंगे अगर आपने इंटरनेट को कुनेक्ट किया तो ओके तो यहां से आपकी जो भी वाइफाई है आप उसको ओके करो और उसके बाद में अपना पासवर्ड बगर अलगाओ वहां से ओके करके सेफ कर दो तो next option है default mode तो EZ Cast पर यह default है इसको default यहीं पर रहने दोग, इसको change करने के ज़रूरत नहीं है अब next option आ रही है वो है हमारे connection की यानि connection क्या कौन सी चीज़ का, यानि phone से EZ Cast का connection कैसा होना चाहिए तो वो VR router allowed है और उसके बाद में आपको VR router यानि आपका जो router है वाई-फाई router है उसके थूरू सरफ होना चाहिए या फिर आपको direct जो है direct link यानि आपको बीच में किसी भी router की जरूरत नहीं यानि आपने कोई भी वाई-फाई router की जरूरत नहीं डिरेक्ट ली आप अपने EZ cast इस option को select कर लेते हैं select करने के बाद बी खरना है ठीक है तो अगर आप ये काम कर लेते हैं तो आप directly बगएर इंटरनेट के इसके साथ connect हो सकते हैं तो direct करना है या वियर router करना है या आपको allowed करना है router के साथ यानी internet भी साथ में इस्तमाल करना है तो आपको वोई option पर रहने allowed वाली पर नेक्स्ट option है password तो password कौन सा password यह जो आपकी EZcast का भी आपको बताया था ना इसकी Wi-Fi है यह उसका password है तो अगर आप अपना password चेंज करना चाहरे है अपने तरीके से तो यहाँ पर OK करें और अपना password अपने इसाब से लगा लें यह EZcast की Wi-Fi का password है अब नेक्स्ट जो है more options है यहाँ पे more options के अंदर जाते है और डिवाइस का नाम आ जाते है नेक्स्ट उप्शन है EZ Channel इसको अउन रहने दे इसको आपने कोई भी सेटिंग में इसमें कुछ भी नहीं करना पावर सेव है उसके next उसको भी हमें कुछ नहीं करना एजी एर मोड है तो mirror plus streaming तो यह जो मोड है इसको नहीं पाफ़ा आप नोर्मल फून है तो आप इस आप मिने करते पक्रश्राइए अइसमें आपा काम होगिए और इसमें दो फून कुनेक्ट ह Pas素ब नहीं होतें तीन फून कुनेक्ट नहीं होतें सिर्फ ए-टाइम एक एक प्रक्नेक्ट रएह का सारे का सारा फून वहां पे है रुटेट वाली अप्शन को स्लेक्ट कर लें अगर रुटेट नहीं है तो यहां से बस एक दफा रुटेट कर ले और उसके बाद आपको कुछ भी इस्तमाल करना है तो आप कर सकते हैं तो आपको कर सकते हैं झाल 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 एरफ़्ष्टी आपको Allahозд MINED छोड़ा सा लग हैliches लेकिन आपको यहां पर कंट्रोल सेंटर ऋरो है यहांप में को क्लिक करना है यहां पर इस दिदा एकर इस कप़ करा। तो ये स्क्रीन मिरियरिंग लिखे आपको यहां पर क्लिक लेना है और यह आगया आपका जेव आएडी या लिए िए जो आपका IZ-Cast का नाम है वह यहां पर आजेगा और मैं जैसे इसे क्लिक करूंगा और यह इसको क्नेक्ट करना शुरूब हो जागा और पीछे जो झो है परफॉम्हेंस प्रवाइड करेगा ऐसा नहीं है कि यह दिवाइस में कोई थोड़ा बहुत इशू नहीं मैंने यह चीज नॉट कि है कि यार फोन थोड़ा बूफ लगा है तो इसमें थोड़ा सा लाग आता है तो आइफुन और यह जो सुनी का एंड्रुएट फोन है तो द नाइं दूँगा यह वो चीज निए प्रो लेकिन यूज के लिए अच्छी आप नॉर्मली यूज के लिए ले सकते हो ठीक है कि अगर आपको सस्ते में मिलती है तो आप ले लें मेरे तरफ से इसको 10 में से 9 मेरे रिव्यू इसके लिए यही है के 10 में से 9 आपके क्या रिव्यू है वो आप बताना तो प्यार आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी काफी इंफोर्मेशन थी जो मैंने इस वीडियो में शेयर की अलाहाफिज टेक केर बाबाए टाटाए